आज हम मौलिक अधिकारों के विषय में जानेंगे। मौलिक अधिकार वास्तव में वे अधिकार हैं जो व्यक्ति के जीवन में मौलिक होने के कारण संविधान द्वारा नागरिकों को दिए जाते हैं, दिए गए हैं, जो व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास के लिए बहुत आवश्यक हैं। मौलिक अधिकारों के पीछे कानूनी मान्यता है, अर्थात मौलिक अधिकार न्याय योग्य हैं। भारतीय संविधान के तीसरे अध्याय में अनुच्छेद 14 से 32 तक मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है। वर्तमान समय में छह मौलिक अधिकार हैं। मौलिक अधिकार अमेरिका के संविधान से प्रेरित हैं। जहाँ तक पहले मौलिक अधिकार की बात है तो पहला मौलिक अधिकार है समानता का अधिकार, अनुच्छेद 14 से 18। जहाँ तक अनुच्छेद 14 की बात है तो अनुच्छेद 14 में कानून के समक्ष समानता दी गई है कि कानून के सामने सभी व्यक्ति समान हैं। किसी भी व्यक्ति के साथ किसी आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जा सकता। आस्टिन ने कहा भी है कि कानून उच्चतर का निम्नतर को दिया गया आदेश है। कानून की नज़र में सभी व्यक्ति समान हैं। कानून से कोई भी व्यक्ति ऊपर नहीं हो सकता है। कानून सभी व्यक्तियों पर समान रूप से लागू होता है। अनुच्छेद 15 के अनुसार भेदभाव की मनाही कि किसी भी व्यक्ति के साथ किसी आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जा सकता है। किसी भी व्यक्ति के साथ जाति, धर्म, रंग, लिंग, वंश, भाषा, स्थान, क्षेत्र आदि के आधार पर भेदभाव की मनाही है। यदि इस प्रकार की संभावनाएँ बनती हैं तो वे दंडनीय हैं। कहने का अभिप्राय यह है कि अनुच्छेद 15 के अनुसार भेदभाव पूरी तरह से निषेध है। अनुच्छेद 16 के अनुसार अवसर की समानता दी गई है कि सभी व्यक्तियों के लिए अवसर समान हैं। इसका हम एक उदाहरण ले सकते हैं कि अनुच्छेद 21 ए के अनुसार 6 से 14 वर्ष तक की आयु के बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया है। अर्थात उस स्पेसिफिक आयु के बच्चों के लिए अवसर की समानता है। इसी तरह से आर्थिक क्षेत्र में, रोज़गार के क्षेत्र में अवसर की समानता है कि जो जिस योग्यता का व्यक्ति है, उसी की योग्यता के अनुसार उसके सामने अवसर हैं। तो अवसर की समानता लागू होती है। अनुच्छेद सतारह के अनुसार अस्पृश्यता की समाप्ति की गई है, छुआछूत की समाप्ति की गई है। इसका अभिप्राय यह है कि समाज में रहने वाले निम्न जाति के लोगों अथवा समाज के पिछड़े लोगों के साथ किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं किया जा सकता है। उनके लिए सार्वजनिक स्थल सभी लोगों की तरह खुले हैं, वो उनका सभी लोगों की तरह उपयोग कर सकते हैं। अभिप्राय अनुच्छेद सतारह के अनुसार अस्पृश्यता की समाप्ति की गई है। अनुच्छेद 18 के अनुसार उपाधियों की समाप्ति की गई है। अभिप्राय कि सेना या शिक्षा संबंधी उपाधि अथवा सम्मान के अतिरिक्त कोई उपाधि राज्य द्वारा नहीं दी जाएगी। कोई भी व्यक्ति जो भारत का नागरिक नहीं है, राज्य के अधीन लाभ के किसी भी पद का धारण करते हुए राष्ट्रपति की सहमति के बिना कोई उपाधि या भेंट स्वीकार नहीं करेगा। तो इस प्रकार ये था समानता का अधिकार। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएँ। धन्यवाद।
अगर।